हेलो एवरीवन, मेरा नाम Junaid Ahmed है। सिविल सर्विसेज 2018 में मैंने थर्ड रैंक हासिल किया था। आई थिंक कि मैं एक वीडियो बनाऊं जिसमें जो एस्पिरेंट्स हैं, जो एग्ज़ाम लिख रहे हैं, उनको उन चीज़ों के बारे में बताऊं जो उनको करनी चाहिए और जो नहीं करनी चाहिए। तो प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से जो सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि आपको इस पीरियड में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस लगाने हैं, टेस्ट सीरीज़ आपको लगानी है। ये आपको एक आइडिया देते हैं कि वहाँ पे एग्ज़ाम में आपको किस तरीके के क्वेश्चंस आएंगे, आपको उनको कैसे हैंडल करना है। और इससे क्या होता है, आपका एक तरह से रिवीजन भी होता है। जो चीज़ें आपने पढ़ ली हैं जब वो क्वेश्चन के फॉर्म में आती हैं तो जहाँ पे मिसिंग लिंक्स होते हैं वो आप कवर अप कर सकते हो। तो ये चीज़ आपको हेल्प करती है। तो आपको टेस्ट सीरीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लगानी है, क्वेश्चन ज़्यादा से ज़्यादा लगाने हैं। दूसरी चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि आपको वहाँ पे टाइम मैनेज कैसे करना है, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्योंकि जो टू आवर्स में आप करते हो वहाँ पे वो डिपेंड करेगा कि आप सेलेक्ट हो गए या नहीं हो गए। क्योंकि मैंने ऐसे कुछ लोगों को देखा है जो टेस्ट सीरीज़ में बहुत अच्छा कर रहे थे बट वहाँ पे जाके नहीं कर पाए, क्योंकि ओनली रीज़न कि वो उतना काम कंपोज नहीं रह पाए और उन्होंने वो वहाँ पे प्रेशर में आके उन्होंने सब चीज़ें गड़बड़ कर दी। तो ये चीज़ें आपको बहुत ध्यान रखनी है। ऐसा ऐसा मैंने एग्जांपल्स देखे जो अटेम्प्ट किया लेकिन six sixty sixty five questions attempt करें और बाद में जब उन्होंने काउंट करें तो उनको रियलाइज़ हुआ कि बहुत कम अटेम्प्ट करें। तो ये क्या होता है कि प्रेशर होता है वहाँ पे। ऐसे ही ओ एम आर शीट में बहुत सारी गलतियाँ हो जाती हैं कभी-कभी आप जब फिलअप कर रहे होते हो तो ये सब भी प्रेशर के अं-, अंदर होता है। तो आप जितना काम कंपोज रहेंगे उन दो आवर्स में वो बहुत हेल्प करेगा आपको एग्ज़ाम क्लियर करने में। तो इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आप जब एग्ज़ाम के लिए जाएं तो at least two hours at least half an hour पहले वहाँ जाके बैठें और अपने एक कंपोज्ड उसमें आप अपना एग्ज़ाम लिखें। तो ये चीज़ सेकंड चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। थर्ड चीज़ ये है कि जब आप पेपर करते हो टेस्ट सीरीज़ में भी और यूपीएससी में भी, ऐसा होता है कि आपका स्कोर कंटिन्यूसली लो आता है टेस्ट सीरीज़ में कभी-कभी, और आप 40-45 क्वेश्चंस के बाद आप सॉल्व नहीं कर पाते हो। यूपीएससी में तो खासकर यही होता है। तो टेस्ट सीरीज़ में स्कोर लो आना, आप उससे कभी डीमोटिवेट मत होइएगा। टेस्ट सीरीज़ में डेलिबरेटली वो ऐसे क्वेश्चंस पुट अप करते हैं ताकि आप वहाँ पे मिस्टेक करो। तो उसमें स्कोर अगर लो आ रहा है कंटिन्यूसली तो आपको वहाँ पे डीमोटिवेट नहीं होना है, आपको उस पर वर्क करना है, आप कैसे इंप्रूव कर सकते हो। और यूपीएससी से रिलेटेड क्या है कि आप जब यूपीएससी का एग्ज़ाम अटेम्प्ट करते हो तो हर एक जो भी एस्पिरेंट है उसको 40-45 क्वेश्चन से ज़्यादा नहीं आते हैं, क्योंकि नॉर्मली यही होता है, इसी तरीके से पेपर सेट होता है। तो वहाँ पे जाके पैनिक नहीं करना है कि मुझे थोड़े से ही आ रहे हैं। अब क्या होता है कि वहाँ पे आपको अपनी अप्लाइड नॉलेज लगानी है, आपने जितना भी पढ़ा है उसको अप्लाई करना है।
अब एक नेक्स्ट चीज़ आती है कि हाउ मेनी टू अटेम्प्ट। कुछ लोग बोलते हैं कि 80-85 अटेम्प्ट करने चाहिए, कुछ 85-90, कुछ बोलते हैं जितना एक्यूरेट हो उतना ही करना चाहिए, बाकी नहीं करना चाहिए। तो आई विल सजेस्ट कि ये सब डिपेंड करता है कि आप पेपर के नेचर पे। जैसे कि 2016 में पेपर थोड़ा रिलेटिवली इजी आया था तो कट ऑफ भी 116 गई थी, लोगों ने 90-95 अटेम्प्ट किए थे। लास्ट ईयर के, की अगर हम बात करें तो, अ, कट ऑफ 98 ही गई थी, paper was relatively on the tougher side. तो इसमें क्या था कि लोगों ने 80-84 अटेम्प्ट करे थे। तो आई विल से कि वहाँ पे आपको देख के डिपेंड कर, अ, डिसाइड करना है कि आपको कितने अटेम्प्ट करने हैं वहाँ पे। और, अ, अगर मेरे से नंबर पूछा जाए तो 85 टू 90 इज़ अ गुड नंबर। आप, अ, इजी भी है, टफ भी है, अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी आ रही है तो उस, उस रेंज में अगर आप अटेम्प्ट करते हो और रिस्क मार्जिन कम करते हो तो आपके सिलेक्शन के चांसेस जो हैं वो बढ़ जाते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो गई, क्योंकि रिलेटिवली क्या होता है कि 90-95 मार्क्स लाना एग्जाम्स में बहुत ईजी होता है, बट उसके बाद एक एक मार्क ऊपर करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। एक और चीज़ जो है वो है कि लास्ट टाइम में आपको पैनिक नहीं करना है इन डेज़ में। क्या होता है कि आपने किसी को पढ़ते हुए देखा, उसका वो कोई क्वेश्चन सॉल्व कर रहा है नया, आपको नहीं आता, आप पैनिक कर जाते हो, पता नहीं कवर्ड है या नहीं है। आपने कोई नया टेस्ट लगा लिया, उसमें आपका स्कोर कर, कम आ गया, आप डीमोटिवेट हो जाते हो। या आपने, अ, कुछ नया पढ़ लिया न्यूज़पेपर में, उससे भी डीमोटिवेशन, अ, डिमोटिवेशन हो जाता है। तो ये सब चीज़ें अवॉइड करनी है। आप जितना ज़्यादा इसमें आपको काम रखेंगे, नई चीज़ें अवॉइड करेंगे, जितना ज़्यादा रिविजन करेंगे, वो आपके लिए हेल्प करेगा। तो ये, ये सब चीज़ें अवॉइड कीजिएगा। नई, नई बुक्स लेना या नई चीज़ें पढ़ना जो पढ़ा नहीं है, या नए क्वेश्चंस उठाना, तो ये सब अवॉइड करिएगा लास्ट टाइम में। जितना हो सके आपको काम कंपोज रहिएगा। और उसके बाद on the day of examination it is important आप प्रॉपर स्लीप लो, क्योंकि क्या होता है एंग्जाइटी तो होती है, लेकिन आपको एटलीस्ट 10-15 डेज़ पहले से अपना रूटीन प्रॉपर कर लेना चाहिए ताकि आपको रात को नींद आ सके। Proper sleep is very important. सुबह में आप एग्ज़ाम में अगर, अ, प्रॉब्लम है तो आप वैसे ही वहाँ पे नहीं अच्छे से कर पाओगे, तो प्रॉपर स्लीप लेना चाहिए। सुबह आपको जैसे मैंने बोला हाफ एन आवर पहले एटलीस्ट एग्जामिनेशन हॉल पहुँचना चाहिए, वहाँ पे आपको अच्छे से बैठ के और पेपर करना चाहिए। तो आई होप कि ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको हेल्प करेंगी एग्ज़ाम में, and I wish everyone all the best. Thank you.
Thanks for watching our video. Please like, share and subscribe.
IAS Helpdesk announces the launch of Gist of NCERT books from class 6 to 12 for all the subjects. As you can see, it is a book on Indian economy and socio-economic development. Each book will cover the trend analysis of the subjects and then important topics from which previous year questions have been asked. It will cover all the chapters of the NCERT books and it will be in a point format so that you can revise it before the examination in an easy format. And it will cover the previous year questions from 2011 to 2023 as well as sample questions based on the NCERT material. You can download the sample material from here, and if you found it useful, you can buy the ebook. Thank you.